किस एक्टर की हेल्प को याद करके रो पड़े salman khan? किसकी मदद को जिंदगी भर नहीं भुला पाएंगे भाईजान? इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी ही डिटेल। salman khan की जुबान पर जब भी सुनील शेट्टी का नाम आता है तो उन्हें अपने पुराने दिन याद आने लगते हैं। एक वीडियो में सलमान ये याद करते हुए आंसू बहाते हैं कि जब उनके पास पैसे नहीं हुआ करते थे तब कैसे सुनील शेट्टी ने उनकी शुरुआती दिनों में मदद की थी। सलमान ने भावुक होते हुए कहा, एक ऐसा भी समय था जब मेरे पास इतना पैसा नहीं हुआ करता था। मेरे पास केवल इतना पैसा होता था कि मैं एक शर्ट या जीन्स ही खरीद सकूं। तब अन्ना यानी सुनील शेट्टी की एक दुकान थी जिसका नाम मिसचीफ था। मैं वहीं गया। मेरी नज़र स्टोन वॉश जीन्स, शर्ट, जूते और एक पर्स पर पड़ी। मुझे पता था कि मैं इन सबको एक साथ नहीं खरीद सकता क्योंकि मेरे पास इतने पैसे नहीं थे। मुझे देख सुनील शेट्टी ये समझ गए। मैंने जीन्स खरीदी तो उन्होंने मुझे शर्ट गिफ्ट कर दी। salman khan ये बताते बताते इतना इमोशनल हो गए कि सबकी आंखें नम हो गईं। salman khan अपनी जिंदगी में रमेश तौरानी के एहसान को हमेशा कर्ज की तरह मानते हैं। वो प्रोड्यूसर रमेश तौरानी ही थे जिनके पाँच लाख रुपए ने salman khan के लिए बॉलीवुड के दरवाजे आसान बना दिए। salman khan ने खुलासा किया, मैंने प्यार किया कि सफलता के बाद छह महीने तक कोई फिल्म नहीं की थी। फिर मेरे जीवन में भगवान समान एक आदमी आया, रमेश तौरानी। उस वक्त मेरे पिता ने एक मैगजीन को मेरे पास फिल्म होने की गलत खबर दी थी। रमेश तौरानी सिप्पी के ऑफिस गए और पाँच लाख रुपए दिए और इस तरह मुझे फिल्म पत्थर के फूल मिली। बताया जाता है कि उस समय salman khan के पिता ने सिप्पी को दो हजार रुपए दिए और ट्रेड मैगजीन में झूठी खबर छपवाने के लिए कहा। खबर ये छपी कि सलमान के साथ सिप्पी ने एक मूवी साइन की है। उस एड को देखकर रमेश तौरानी सिप्पी साहब के ऑफिस में गए और पाँच लाख रुपए में म्यूजिक राइट्स खरीद लिए थे। salman khan ने बोनी कपूर को भी अपनी जिंदगी का बहुत बड़ा क्रेडिट दिया। salman khan ने इस दौरान बताया, बोनी जी ने मेरे पूरे जीवन काल में सहायता की। जब मेरा करियर बहुत ही बुरे दौर से गुजर रहा था, उन्होंने मुझे हिट फिल्म दी जिसका नाम वांटेड था, जिससे मैं अपनी बॉलीवुड में वापसी कर पाया। इसके बाद बोनी कपूर ने मुझे नो एंट्री फिल्म दी, जिसके कारण अनिल कपूर के करियर की वापसी हो गई। ये वही बोनी कपूर है जिनके साथ salman khan के मतभेद हो गए थे और इस मतभेद के चलते सलमान ने कई सालों तक उनसे बात नहीं की। हालांकि बाद में इस विवाद पर खुद सलमान ने ठंडा पानी डाला। दोस्तों, क्या आपको लगता है कि salman khan की तरह कोई और स्टार इस तरह अपने ऊपर किए गए एहसानों को बड़ी बेबाकी से बता सकता है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।